हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम बात करेंगे सेक्शन 117, 117 सेक्शन भारतीय न्याय संहिता का bns, bns यानी कि भारतीय न्याय संहिता का पूरा इसको हम कवर करेंगे आज की वीडियो में। आज पूरा का पूरा 117 जो भी इसमें चार सब सेक्शन दिए गए हैं, चारों को बाकायदे डिस्क्राइब करते हुए फुल एनालिसिस फुल कॉन्सेप्ट के साथ 117 से संबंधित जितने भी प्रश्न हैं आपके सब इसी वीडियो में कवर हो जाने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरे यूट्यूब चैनल पर आपको इसी से संबंधित वीडियो आती रहती हैं जो कि आपको लॉ से संबंधित सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। चलिए, यह बात करता है दोस्तों, सेक्शन 117 बात करता है स्वेच्छा घोर उपहत, स्वेच्छा घोर उपहत कारित करने के संबंध में यह बात करता है। कहने का मतलब, स्वेच्छा घोर उपहत का मतलब है गंभीर चोट। अगर आप स्वेच्छा घोर उपहत को नहीं कर रहे हैं तो सीधे कह दिए गंभीर चोट, इसी को बोलते हैं grievous heart. 117 बात करता है गंभीर चोट के मामलों के बारे में। दोस्तों इसमें चार सबसेक्शन दिए गए हैं। सबसेक्शन 1 बात करता है इसकी डिफिनेशन के बारे में, तो हम उसको देख लेते हैं। देखिए 117 में क्या-क्या चीज़ें आती हैं इनको जान लीजिए पहले। 117 में दोस्तों अगर कोई व्यक्ति इतनी गंभीर चोट कारित कर दिया है जिससे कि कान के छू-, सुनने की शक्ति क्या हो जाए, कम हो जाए, इतना जोर से चाटा मार दिया हो कि कान से सुनने की अगर शक्ति कम हो जा रही है तो सेक्शन 117 का एफआईआर होगा। या फिर आँख की रोशनी चली जाए, आँख की रोशनी कम पड़ जाए या चली जाए, या फिर उसका कहीं से फ्रैक्चर हो जाए, टूथ फूट जाए, दांत टूट जाए, ऐसे ही किसी भी तरह के अंग भंग हो जाए, मतलब अंग टूट जाए, कहीं से भी अंग आपका टूट गया है, पैर टूट गया है, हाथ टूट गया है, कान, अ, तो इतना अच्छा चोट लगी कि बहरे हो गए हो, आँख की रोशनी लगभग चली गई हो, तो ऐसे अपराध करने वाले को गंभीर चोट में रखा गया है, grievous heart में रखा गया है, घोर उपहत में रखा गया है, जो कि सेक्शन 117 बात करता है, डिफाइन करता है।
अब देखिए, अब इसके लिए क्या-क्या आवश्यक तत्व होने चाहिए, एलिमेंट ऑफ सेक्शन 117। अगर इसके तत्वों की बात की जाए तो दोस्तों यह काम जानबूझकर किया जाता है, जानबूझकर किया जाता है। सबसे पहली बात है कि grievous heart पहुंचाने के लिए व्यक्ति जानबूझकर ऐसा अपराध करता है, यानी उसका इरादा होता है, उसका इंटेंशन होता है कि मैं इस व्यक्ति को गंभीर चोट कारित करूंगा। ठीक है। दूसरी बात दोस्तों, चोट इतनी गहराई से दी जाती है कि उसके अंग फ्रैक्चर हो जाए या नाक, कान, मतलब बोले तो किसी भी प्रकार से अंग का टूटना, और व्यक्ति जो है वह इतना गंभीर चोट पहुंचाया कि अस्थाई या फिर अस्थाई विकलांग हो जाए, अस्थाई या फिर अस्थाई विकलांग हो जाए, या फिर भीड़ द्वारा चोट पहुंचाई गई हो। ये सब इसके एलिमेंट हैं। मतलब 117 उसी जगह लगेगा जहां पर व्यक्ति जानबूझकर उसका इंटेंशन हो, इरादा हो कि मैं इस व्यक्ति को गंभीर चोट कारित कर दूंगा और वह कारित कर भी देता है, तब सेक्शन 117 के तहत मामले दर्ज होते हैं। यहाँ तक आपको बात स्पष्ट हो गई होगी। अब देखिए, इन्हीं बातों को मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि फंक्शन क्या है, इसके क्या है कार्य। अगर सेक्शन 117 लागू करना है तो उसके क्या-क्या कार्य होने चाहिए। सबसे पहली बात तो जानबूझकर हड्डी तोड़ी गई हो, हड्डी तोड़ी गई हो। नहीं लोग कहते हैं कि मार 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 हड्डी टूट जाए, इतना कस के मारो कि पैर पैर उसको तोड़ दे। तो पैर वैर तोड़ना जो है सेक्शन अब गंभीर हो गया है। न जब से नया कानून आया है इसमें काफ़ी कुछ परिवर्तन किए गए हैं। इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा दंड मिल सकता है। अगर आपके चेहरे पर कोई तेजाब फेंक दिया हो और आपका चेहरा झुलस गया हो तो भी सेक्शन 117 लागू होगा। सुनने की शक्ति आपकी क्या हो गई हो, कम हो गई हो, आपकी चोट से सुनने की शक्ति कम हो गई हो, या फिर आपके शरीर के किसी भी भाग को आग या गर्म वस्तु से दाग दिया गया हो, सांस वास नहीं होती हैं, करछुल से दाग देती हैं, तेल तेल ऊपर पूरा देती हैं। ये क्या है? ये सब सेक्शन 117 के गंभीर अपराध की श्रेणी में आते हैं। या फिर किसी व्यक्ति को जहर दिया गया हो और वह बच जाता हो, अगर जहर देने पर बच जाए लेकिन उसकी जान खतरे में पड़ गई हो, तब भी यह सेक्शन 117 के मामले बनता है। अगर किसी व्यक्ति का गला घोंटकर हत्या करने का प्रयास किया गया हो, गला घोंटकर, और उसको सांस लेने में तकलीफ हो रही हो, तो यह भी कार्य उसी में आता है। या फिर किसी व्यक्ति को ऐसे स्थान पर छोड़ दिया गया हो जहां पर या तो पूरा ठंडी पड़ती हो या फिर पूरी गर्मी पड़ती हो, या तो पूरी ठंडी हो या गर्मी हो, ऐसे स्थान पर छोड़ दें, उसके जान खतरे में पड़ जाए, तो भी सेक्शन 117 उस पर लागू होता है। मिला जुला के जानबूझकर जो कार्य किए गए हैं उसका इरादा हो कि मैं उस व्यक्ति को ऐसा गंभीर चोट कारित करने का मेरा एक उद्देश्य, एक इरादा है। अब बात करेंगे सेक्शन 117 के सज़ा के बारे में। ये तो हो गया फर्स्ट। अब 117 का सब क्लास टू bns को देख लेते हैं। <clears throat> यह कहता है कि सब क्लॉज तीन के छोड़कर जितने भी गंभीर चोट हैं सब इसमें दंडित की जाएंगी। यानी कि गंभीर चोट, अगर किसी व्यक्ति को गंभीर चोट कारित की गई है तब वह सेक्शन एक सौ सत्रह टू के तहत दंडित किया जाएगा, जो कि सात साल की सज़ा होगी। सात साल की सज़ा प्लस जुर्माने से दंडित किया जाएगा। या फिर 117 का सब क्लॉज थ्री कहता है कि अगर किसी व्यक्ति को विकलांग कर दिया गया हो, विकलांग कर दिया गया हो, तब उसको दंड देने का प्रावधान किया गया है, जो कि विकलांग अगर हो गया है तो 10 साल प्लस जुर्माने से दंडित किया जाएगा। अब देखिए, अगर इतना अस्थायी रूप से मतलब गंभीर विकलांग, गंभीर चोट कारित हो गए, सबसे गंभीर और आस्था पूरा जीवन भर वह विकलांग रहता है आजीवन, तब उसको 10 साल से आजीवन कारावास से दंडित किया जा सकता है। बात समझ रहे हैं ना? दूसरी बात, सेक्शन 117 का सब क्लास फोर कहता है, ये कहता है दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति के को पांच या फिर पांच से अधिक, पांच या पांच से अधिक व्यक्ति भाषा, नस्ल, भाषा, नस्ल और स्थान, जात, लिंग इत्यादि के मतलब जहां पर भेदभाव की बात आती है, भेदभाव, किसी के साथ अगर भेदभाव करके आप उसको गंभीर चोटकारित करते हैं जात के आधार पर, भाषा के आधार पर, किसी भी तरह के सामुदायिक आधार पर, अगर उसको भेदभाव के आधार पर पांच या पांच से अधिक व्यक्ति भीड़, अगर भीड़ किसी को मारती है और स्थायी चोटकारित करती है, गंभीर चोटकारित करती है, तब उसके लिए सेक्शन 117(4 के तहत दंड देने का प्रावधान है। यह भी दोस्तों सात साल प्लस जुर्माने से दंडित किया जाएगा। आशा करते हैं कि आपको यह पूरा का पूरा कंसेप्टुअल वीडियो 117 का क्लियर हो गई होगी, समझ में आ गया होगा। इससे संबंधित अब कोई भी सवाल या डाउट नहीं होने चाहिए। तो आज की वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही, मिलेंगे किसी अन्य वीडियो में। तब तक के लिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को मेरे subscribe कर लीजिए law education Gk को, और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल पर बने रहें। जय हिंद दोस्तों।